आपको प्रॉपर ग्रोथ दिख रही है मेरे आपने पिंपल को रिड्यूस करा और मेरी स्किन पर एक बहुत अच्छा ग्लो एफेक्ट लेकर आया है अगर आपकी एज दस साल की है या फिर साथ साल की है तो भी आप इस वाइटमिन सी सीरम को घर पर बना कर एपलाए करें और नेसली बोजती हूं कि आप मार्केट में मिलने वाले कोई भी सीरम, कोई भी फेशल, कोई भी क्रीम को बिल्कुल भूल जाएंगे तो प्लीज इसको यूज करें और उसके बाद इसका रिजल्ट मुस्से शेयर करना पिल्कुल मत भूलें जानते हैं इस वाइटमिन C सीरम को बनाने के लिए किन चीजों की जुरत है और कैसे एपलाइ करना है और एक राद बाद जो आपके चहरे पर इसका एफेक्ट आने वाले ना प्लीज मुस्से शेयर करना मत भूलना इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है औरेंज संत्रा संत्रे में नाचुरली वाइटमिन C होता है एंटी ओक्सेंट होता है जो आपके चहरे से जुरियों को दूर करता है और आपके चहरे की जितनी पिग्मेंटेशन है उसको भी बहुत अच्छे तरीके से रि इसको बनाने करना पड़ेगा क्योंकि हमारे किचन में इतनी चीजे अवलेबल है लेकिन हम उनका सही इस्तमाल नहीं जानते और उनको छोड़कर हम मार्केट पे बिलीव करते हैं तो आप लोग ऐसी गलती ना करें इसको सबसे पहले हमें क्या करना है पील कर लेना है आप दो संत्री भी ले सकते हैं और अच्छा है क्योंकि आप इसको बनाके स्टोर कर सकते हैं कितने टाइम के लिए 1 week के लिए फ्रिज में यहां पर हमने संत्री के फाड़ीयां ले लीनी है अब इसको मिक्सी में। ग्राइच करना है ग्राइच करने के बाद चंदी की मदद से इसका जूस निकालना है, और इस जूस को मैंने अलड़ी निकाल कर शीशी में स्टोर करके रखा है, क्योंकि जो भी हम वाइटमिन C सेरम यूस करते हैं, इसको काज की शीशी में हमेशा स्टोर करके रखना चाहिए, जो बहुत effective होता है, उसका long time बना रहता है, अब हमें क्या तो इससे बेटर चीज कुछ होई नहीं सकती, अलोविरा जेल आपके पिंपल आखनी को दूर करता है, आपके स्किन को स्मूद और ग्लोइंग बनाता है, संत्रे के फाइस आपको आपको आपके पता है, कि आपके एजिंग से रोकता है, आपको आपके स्किन को जितनी भी बनाता है, तो हम इसमें आप करेंगे 1 स्कून अलोविरा जल, लास्ट और में इंग्रीडियन्ट है हमारा लेमन, लेमन में नाशुर ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है, और यह आपके जितने भी दाग धब्बे हैं फेस पे उनको दूर करता है, आपके स्किन के कलर को इ तो आप छोटे साइस का ले सकते हो, और अगर आपके पास लेमन नहीं है, तो उसके ऑप्शनल में आप इसमें रोज वाटर राट कर सकते हो, वैसे मैं तो आपसे कहूंगी, जो लेमन वोग करता है वो कोई और चीज वोग नहीं करती है, या आप टमाटर का जूस भी ले स इतने महंगे पेशल से बहुत सस्ता सीरम है और बहुत एफेक्टिव है, इसके जो छिलके बचेंगे, यूस करने हैं, हमेशा कितना बताती हूं अगर जो मेरी इस वीडियो में नहीं है, उनको दुबारा से बताऊंगी कि कैसे इसका इसमाल करना है, तो उनको फेकना मद प बस, अब हमें क्या करना है, इसकाज के बाउल में आप इसको स्टोर कर सकते हैं पूरे वन वीक के लिए, आपको इसमें कॉटन बॉल डिप करनी है और अपने फेस पे अपलाए करना है, अब वो जान लीजिए, रात को सोने से पहले, क्या करना है आपने अपने फेस को फेस आपको लगाने के 15-20 मिनट बाद आप इसको धोलीजे अगर आप इसका दूगना इफेक्ट चाहते हैं तो मैं आपसे यह कहूंगी कि आप इसको पूरी रात के लिए अपने फेस पर लगा रहने दें और next day morning में अपना फेस थंडे पानी से वाश करें उसके बाद आप कोई अपना मौशराइजर और संस्क्रीम जरूर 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 लगाएं आपको रोजाना इसको इस्तेमाल करना है 15 देज में आपकी स्किन इतनी ग्लोइं को जाएगी न कि आप मार्केट में कोई भी क्रीम खरीदा तो बूली जाओँगे तो मैंने आपसे कहा था कि उन के बाद आपको इसको अपनी आम्स पर रफ करना है इससे जतनी भी आपके आम्स पर टानिंग होगी न वो ट्रस्ट मी निकल जाएगी अपनी एल्बोस पे जो आपकी काली है वो भी ठीक हो जाएगी अगर आपकी गर्दन काली है तो उस पे भी आप इसको रफ कर सकते हो ऐ यहो कितना सारे काम बता दिये वे इसके है ना ऐसी दोनों तरफ आप इसको रब करो डिली पे देख दो और टाइम पास भी करते रो और इसको रब भी कर लो अंदर से भी चीन बहार से भी चीन और बोडी बी चीन और के चाहिए कैसा लगा मेरा यह वीडियो कमेंट करके कर देना और कमेंट कर देना लव यह ओर